आज की जो हमारी क्लास होगी ये इन्वार्मेंट से रिलेटेड होगी और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है हिमालियन वल्चर तो देखते हैं हिमालियन वल्चर जो है ये निज्व में क्यों है तो रिसैंटली जो असाम का एक स्टेट जो है जू है गुहाती में उन्होंने एक ग्राउंड बेटिन फीड जो है उसको अचीव किया है जिसका scientific name जो है जिप्स हिमालयाने सिस जो है ये इसका scientific name है इसको कभी भी आज तक जो है captivity में रखके इसकी breeding जो है वो नहीं करवाई गई थी तो पहली बार Assam का जो state Assam State Zoo जो है गुहाटी में वहाँ पर इसकी captivity में रखके इसको breeding जो है वो करवाई गई है उसी के साथ साथ जो union ministry of health and family welfare है उन्होंने एक decision लिया था जिसके तहट जो है आपके दो drugs होते हैं एक है आपका acylofenac और दूसरा है ketoprofen इन दोनों को जो है उसको उसके उपर जो है उसकी manufacturing के उपर जो है वो ban लगाया गया था या इसकी sale या फिर distribution जो है उसको prohibit किया गया था union ministry of health and family welfare के दोरा ये दोनों drugs जो है ये vultures के लिए काफी हानिकारक जो है उनकी kidney fails जो है इन drugs की वज़े से हो जाती है तो इन drugs की sale वगारा जो है ये distribution जो है उसको prohibit किया गया था union ministry of health and family welfare के दोरा उनके इस decision की वज़े से जो आपके vulture conservationists जो है या vulture experts जो है उनों उनके अंदर जो है काफी ज़र optimism आया और जिस वज़े से ये जो है पहली बार जो है अबने इसकी जो breeding जो है वो हमने करवाई है captivity में रखके तो इस तरीके के आपके ये vultures हिमालियन vultures इस तरीके का आपका नजरा आता है अब इसके बारे में थोड़ी सी highlights जो हम वो देख लेते हैं हिमालियन vultures के बारे में सबसे पहले देखते हैं इसका conservation status तो IUCN की जो red list है उसमें इसको near threatened category जो है वहां पे रखा गया उसी के लावा जो आपकी sites conservation on international trade in endangered species of wild fauna and flora उन्होंने इसको अपने appendix 2 जो है उसमें रखा हुआ है अब इसके characteristics जो है हमालियन vultures के वो देख लेते हैं हमालियन vultures is one of the largest old world vultures species boosting and impressive wingspan and formidable presence तो इसका wingspan जो है काफी ज्यादा impressive जो है वो होता है और उसी के सासा ये जो है जो हमारा ecosystem में उसको clean करने में मदद करते हैं क्योंकि ये feed करते हैं scavengers जो dead bodies जो होती है carcasses उनके ओपर ये feed करते हैं और ये जो है ये proficient scavengers के तोर पे अब बहुत ये अच्छा role play करते हैं क्योंकि job की dead bodies जो होती है उनकी वज़े से काफी ज्यादा disease जो है वो हमारे ecosystem में या environment में फैल जाती है तो ये उन bodies के ओपर जो है वो feed करते हैं तो जिस वज़े से ही ये जो है हमारे ecosystem को clean करने का काम भी जो है इनकी shades होती है black या फिर brown color की होती है which aid in its camouflage against the red mountain terrain तो क्योंकि ये mountain terrain में रहते हैं तो वहाँ पर ये जो है ये shades इनकी इनके लिए camouflage का काम जो है वो करती है अब इनका habitat or range देख लेते हैं the Himalayan vulture is aptly named as it primarily inhabits the towering peaks and valleys of the Himalayan mountain range तो जो Himalayan mountain range है उनकी valleys में रहते हैं या फिर उनकी mountain peaks के ओपर जो है ये Himalayan vulture वहाँ पर रहते हैं और generally winters में ये जो है Indian plains की तरफ जो है migrate कर जाते हैं और कौन-कौन से देशों में पाए जाते हैं ये Himalayan vulture सबसे पहले आपका India, Nepal, Bhutan और China तो यहां पर ये जो है challenging high altitude environments में भी ये Himalayan vulture पाए जाते हैं अब इनकी ecological significance वैस्तों मैं आपको अल्रडी बता चुका हूँ लेकिन एक बार जो है उसको दुबारा देख लेते हैं As top predators and scavengers, scavengers वो animals होते हैं या वो birds या वो mammals होते हैं तो dead organisms के ओपर feed करते हैं तो उनको scavengers कहा जाता है तो as a top predator and scavenger, the Himalayan vultures play a vital role in maintaining the health of its habitat and efficiently disposing of animal remains तो जो animals dead हो जाते हैं तो उनके remains को ये dispose of करते हैं Its scavenging behavior help prevent the spread of disease that could arise from decaying carcasses तो decaying carcasses जो आपकी dead bodies जो होती है, dead animal bodies या human bodies तो वो जो है अगर वो ऐसे ही बाहर environment में पढ़ी हैं तो उनसे कई तरीके की disease जो हो फैल सकती है तो ये जो होते हैं Himalayan vultures क्या करते हैं ये उनके ओपर feed करते हैं और जिस वजह से ये एक overall contribute करते हैं overall balance of the ecosystem में अब इनके challenges क्या हैं और conservation efforts में क्या क्या challenges हैं सबसे बाला challenge है breeding का ये जो Himalayan vultures होते हैं इनको कभी भी captivity में रखके breed जो है वो नहीं किया जा सकता क्योंकि ये जो है इनका natural breeding habits होती हैं और ये जो है snow clad mountains जो होते हैं ऐसे mountains जहां पर snow jammy होती है वहीं भी ये जो है breeding करते हैं successful breeding at the zoo was made possible through a long term captivity उन्हें बहुत ज्यादा देर तक उन्हें captivity में रखा गया जिसकी वजह से उन्होंने उस वहां का temperature जो है या वहां का environment जो था उसको tropical environment को उसको जो है inhabit कर लिगा और इस वजह से उनके successful breeding जहाजू में वह हो पाई factors such as habitat loss, food scarcity and accidental poisoning from veterinary drugs have contributed to its vulnerable status conservation breeding centers such as vulture conservation breeding center at Rani Assam or instrumental in the safeguarding vulture species अब यह जो मैंने आपको डो drugs बताये थे Ketoprofen और Acelophenic यह किस तरहिके से इनको इनके लिए harmful होते हैं यह दोनो drugs जो होते हैं यह non-steroid anti-inflammatory drugs होते हैं जो कि generally जो आपके animals होते हैं या especially जो आपकी cattle बगारा होते हैं उनको जब भी pain होता है या inflammation होती है तो उसके लिए यह drugs जो हैं उनको दिये जाते हैं अब जब उनकी death जो होते हैं तो उसके बाद क्या होता है कि वो drugs जो होते हैं वो उनकी body में रहते हैं और जब vultures जो हैं उन drugs को और उनकी body को consume करते हैं तो वो drugs जो हैं वो vultures की body में enter कर जाते हैं और जिस वज़े से eventually उनकी death जो है वो हो जाती है तो इस तरीके से इस वज़े से ये जो है इन दोनों drugs का जो है Ministry of Health जो थी उनको जो है उन्होंने इसके उपर बहन लगाया था तो जिस वज़े से वल्चन्स की population जो है वो काफी ज़्यादा कम हो रही थी और जो हमारे various WhatsApp groups जो है वहाँ पर 20 के notes जो है आपको circulate कर दिये जाएंगे उसके लावा हमारे various courses के बार में information लेने के लिए आप screen पर day number पर contact कर सकते हो तो आज की जो हमारी class ती वह यहीं तक थी Thank you so much